जय हिंद मेरे प्यारे साथियों। साथियों, Uttar Pradesh metro rail corporation limited के द्वारा बहुत ही ज़बरदस्त वैकेंसी आप सभी के लिए आ चुकी है और इसमें सभी टाइप की वैकेंसियाँ शामिल हैं। और इसमें मोस्टली दोस्तों हम जिस वैकेंसी के बारे में हम बात करने वाले हैं, आईटीआई, डिप्लोमा और जो भी ग्रेजुएशन वगैरह किए हुए हैं उनके लिए दोस्तों Uttar Pradesh metro rail corporation limited में जॉब करने के लिए सुनहरा मौका आपको मिल चुका है। इस वीडियो में मैं आपको बताऊँगा कि वो कौन कौन से पोस्ट है जिसमें आईटीआई वाले, जिसमें डिप्लोमा वाले और जिसमें ग्रेजुएशन वाले यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। इसमें फॉर्म जो है कब से भरा जाएगा, एग्ज़ाम कब होगा, क्या इसमें नेगेटिव मार्किंग होगी कि नहीं होगी, पेपर का यहाँ पर जो है पैटर्न क्या होने वाला है, क्या टीयर वन होगा कि टीयर टू होगा कि क्या, क्या टीयर थ्री होगा, एग्ज़ाम सिटी कहाँ कहाँ पर होगा और साइको एप्टीट्यूड टेस्ट किस किस पोस्ट में कंडक्ट कराए जाएंगे। तमाम तरह की जानकारी आपको इस वीडियो में देने वाले हैं, तो वीडियो को कंप्लीट देख लेना है जो भी आईटीआई डिप्लोमा वाले हैं या जो भी यहाँ पर ग्रेजुएशन वगैरह किए हुए हैं, ताकि दोस्तों इस वीडियो को देखने के बाद आपको प्रॉपर सही सही सारी जानकारी आपको पता हो और इसके फॉर्म वगैरह के बारे में आप आपको जानकारी हो और भर सके। ठीक है, तो चलिए फ्रेंड्स इसी के साथ हम वीडियो में आगे बढ़ते हैं। उससे पहले अभी तक आपने rojgar sankalp चैनल को सब्सक्राइब करके नहीं रखा हुआ है तो आपको rojgar sankalp चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर रख ले, क्योंकि आपको इस चैनल पर हंड्रेड परसेंट Authentic की जानकारी आपको दिया जाता है। ठीक है, तो सबसे पहले मैं दोस्तों यहाँ पर जो है इसकी जो नोटिफिकेशन है उसके माध्यम से पूरी जानकारी आपको दूंगा, साथ में ये बताऊंगा कि आपको नोटिफिकेशन कैसे डाउनलोड करना है। राइट, तो यहाँ पर सबसे पहले जो ये नोटिस पब्लिश का डेट है यहाँ पर देख सकते हैं तेरह मार्च दो हज़ार चौबीस को ये नोटिस जो है यहाँ पर पब्लिश किया गया है और फॉर्म भरना जो है बीस मार्च दो हज़ार चौबीस से चालू हो जाएगा। और यहाँ पर जो आपका फॉर्म भरने का जो लास्ट डेट है उन्नीस अप्रैल दो हज़ार चौबीस है और जो आपका एडमिट कार्ड है यहाँ पर तीस अप्रैल दो हज़ार चौबीस को आ जाएगा और जो आपका एग्ज़ाम है ग्यारह मई, बारह मई और चौदह मई दो हज़ार चौबीस को कंडक्ट कराया जाएगा। आगे भी बताऊंगा कि ये जो एग्ज़ाम सिटी है वो कहाँ कहाँ आपका यहाँ पर दिया गया है, इस नोटिफिकेशन में पूरा चीज़ यहाँ पर बताया गया है। ठीक है, और इसमें दो टाइप की पोस्ट आपको देखने को मिलेगा, एक एग्जीक्यूटिव वाली और एक नॉन एग्जीक्यूटिव वाली। तो एग्जीक्यूटिव वाली में मैं यहाँ पर बता देता हूँ, जो बी बी टेक वाले हैं वो यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। हम मोस्टली जैसे कि मैंने आपको बताया आईटीआई, डिप्लोमा और ग्रेजुएशन वाले पोस्ट को मोस्टली हम फोकस करेंगे इस वीडियो में। तो यहाँ पर देख सकते हैं नॉन एग्जीक्यूटिव पोस्ट, जिसमें सबसे पहले यहाँ पर साइड में पोस्ट कोड देखने को मिलेगा, name of post, pay scale और यहाँ पर नंबर ऑफ वैकेंसी और एजुकेशन qualification, एज यहाँ पर देख सकते हैं और मेडिकल स्टैंडर्ड कौन से कैटेगरी का होगा वो यहाँ पर चीज़ें इन्होंने बता रखा है। सबसे पहले बात करते हैं पोस्ट कोड एन ई जीरो वन, जिसमें जूनियर इंजीनियर इलेक्ट्रिकल तैंतीस हज़ार से लेके यहाँ पर आपको स्टार्टिंग होगी, यहाँ पर जो है सड़सठ हज़ार तीन सौ रुपये तक आपकी सैलरी जो है यहाँ पर जाती है। टोटल यहाँ पर अट्ठासी पोस्ट है। कैटेगरी वाइज वैकेंसी यहाँ पर देख सकते हैं। इसमें जो भी कैंडिडेट यहाँ पर पॉलिटेक्निक किए हैं तीन साल का, किसमें, इलेक्ट्रिकल में, यहाँ पर इलेक्ट्रिकल इलेक्ट्रिकल एंड इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियर वगैरह में वो यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। और बस कंडीशन यही है कि उनकी जो अगर अगर आप कोई कैंडिडेट यहाँ पर जो है जनरल कैटेगरी से बिलोंग करता है तो सिक्सटी परसेंट से अबव पासिंग मार्क्स जो है वो होने चाहिए। और यहाँ पर जो है एस सी एस टी के लिए यहाँ पर जो है फिफ्टी परसेंट। एज यहाँ पर देख सकते हैं 21 से 28 साल होना चाहिए। एक तीन दो हज़ार चौबीस से कैलकुलेट करना है। मिनिमम एज सभी में 21 साल ही यहाँ पर कंसीडर किया जाएगा, इससे कम नहीं होनी चाहिए। और 28 साल यहाँ पर मैक्सिमम है जनरल कैटेगरी वालों का। वहीं अगर आप ओबीसी एस सी से आते हैं तो ओबीसी के लिए तीन साल अट्ठाईस में जोड़ देना है और एस सी से आते हैं तो पाँच साल और जोड़ देना है। तो इतना आपको एज में रिलैक्सेशन का लाभ इसमें मिल जाता है। और इसमें दोस्तों देख सकते हैं ए वन यहाँ पर जो है आपका मेडिकल स्टैंडर्ड यहाँ पर रहने वाला है। सेकंड जो पोस्ट की बात करें N E N E zero two junior engineer S N T signal and telecommunication, जिसमें सैलरी सेम है, मैं टोटल पोस्ट चौवालीस है, इसमें भी डिप्लोमा वगैरह मांगा गया है। अगला जो पोस्ट है एन ई थ्री, इसमें station controller cum trainer operator की है, जिसमें सैलरी सेम है, इसमें एक सौ पचपन वैकेंसी है और इसमें भी डिप्लोमा इलेक्ट्रिकल वगैरह जो उन्होंने किया है वो अप्लाई करेंगे और सभी में यहाँ पर एज सेम है, ठीक है। अब बात करें जो यहाँ पर बी बी कॉम किए हुए हैं, बी कॉम जो किए हुए हैं वो अकाउंट असिस्टेंट वाले पोस्ट पर अप्लाई कर सकते हैं। सैलरी पच्चीस हज़ार से लेकर इक्यावन हज़ार तक रहेगी। टोटल आठ वैकेंसी है। बी कॉम जिन्होंने किया है वो अप्लाई करेंगे। और यहाँ पर दोस्तों इक्कीस से अट्ठाईस साल इसमें भी एज यहाँ पर मांगा गया है। अगला जो पोस्ट है ऑफिस असिस्टेंट के लिए ह्यूमन रिसोर्सेज, जिसमें सैलरी जो है पच्चीस हज़ार से लेकर इक्यावन हज़ार, इसमें चार ही वैकेंसी है, वैकेंसी कम है। और यहाँ पर देख सकते हैं जो तीन साल और चार साल कोई का कोई भी ग्रेजुएशन वगैरह किए हुए हैं किसी भी डिसिप्लिन से, वो कैंडिडेट इसमें अप्लाई कर सकते हैं और एज इसमें इक्कीस से अट्ठाईस साल कंसिडर किया जाएगा। अगला जो यहाँ पर पोस्ट है आईटीआई वालों के लिए, जैसे कि मैंने आपको बताया था कि आईटीआई डिप्लोमा और यहाँ पर जो है ग्रेजुएशन वाले की ही हम बात करेंगे, तो आईटीआई वाले देख सकते हैं इस पोस्ट में अप्लाई कर सकते हैं। N E zero two post code है, मेंटेनेंस इलेक्ट्रिकल उन्नीस हज़ार पाँच सौ से लेके उनतालीस हज़ार नौ सौ सैलरी रहेगी, अठहत्तर पोस्ट है, पोस्ट भी ठीक ठाक निकाली गई है। और आईटीआई जिन्होंने इलेक्ट्रिकल इलेक्ट्रिशियन ट्रेड से वगैरह से किया हुआ है वो सभी कैंडिडेट इस पोस्ट के अप्लाई कर सकते हैं। एज इक्कीस से अट्ठाईस साल। अगला जो आईटीआई का पोस्ट है मेंटेनेंस एसएनटी, जिसमें उन्नीस हज़ार पाँच सौ से लेके यहाँ पर जो है उनतालीस हज़ार नौ सौ रुपये सैलरी रहेगा। टोटल पोस्ट छब्बीस निकाला गया इसमें, और इसमें भी इलेक्ट्रॉनिक्स मैकेनिक्स वगैरह से जिन्होंने आईटीआई किया है वो अप्लाई करेंगे। तो आईटीआई डिप्लोमा के लिए और ग्रेजुएशन के लिए ये यहाँ पर जो है यहाँ पर जो है यूपी जो मेट्रो में जो वैकेंसियाँ निकाली गई हैं इसमें आपको ज़रूर अप्लाई करना चाहिए और ऐसा मौका आपको बार बार नहीं मिलता है और ज़रूर इसमें फॉर्म वगैरह फिलअप कीजिएगा, ठीक है। आगे देखते हैं सिलेक्शन प्रोसेस देख सकते हैं किसमें टू स्टेज का यहाँ पर प्रोसेस रहेगा, किसमें थ्री स्टेज का प्रोसेस रहेगा। तो सिलेक्शन प्रोसेस की बात करें तो यहाँ पर जो है आपका असिस्टेंट मैनेजर इलेक्ट्रिकल, जिसमें पोस्ट कोड ई ओ जीरो वन और पोस्ट कोड ई ओ जीरो टू के लिए टू स्टेज होंगे, जिसमें रिटन टेस्ट और यहाँ पर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा।
इसके अलावा ये जो पोस्ट कर रहे हैं और यहाँ पर जूनियर इंजीनियर के भी यहाँ पर टू स्टेज यहाँ पर प्रोसेस यहाँ पर होने वाला, रिटन टेस्ट और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन, उसके बाद मेडिकल वगैरह होगा। और उसके बाद जो यहाँ पर थ्री स्टेज प्रोसेस यहाँ पर रहने वाला है, मतलब ये कौन से पोस्ट हैं, तो station controller cum train operator का जो पोस्ट है जिसका पोस्ट कोड NE03 है, इसका आपका रिटन टेस्ट तो होगा ही होगा, साथ में साइको भी होगा, एप्टीट्यूड टेस्ट भी होगा, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन भी होगा, मेडिकल वगैरह भी होगा। उसके बाद ही फाइनल रिजल्ट जो है आपका आएगा, ठीक है। बाकी सब पोस्ट के लिए टू स्टेज प्रोसेस यहाँ पर रहने वाला है। रिटन टेस्ट की बात करें तो क्या चीज़ आएगा, किसमें कौन से पोस्ट के लिए क्या क्वेश्चन, कितने नंबर का क्वेश्चन आएंगे, तो आपके भैया सीबीटी होंगे, यानी कि कंप्यूटर पर टेस्ट होंगे, इंग्लिश और हिंदी दोनों मीडियम में क्वेश्चन आपको देखने को मिलेगा। मतलब पेपर का जो लैंग्वेज होगा हिंदी में भी होगा और इंग्लिश में भी होगा। इसके अलावा इस पोस्ट को लिए कैटेगरी जीरो वन से लेकर जीरो नाइन तक और ई जीरो वन से लेकर जीरो सिक्स तक इनका 140 नंबर का क्वेश्चन पूछा जाएगा। वहीं एन ई जीरो सेवन से लेकर एन ई जीरो एट वाले जो यहाँ पर पोस्ट कोड हैं उनके लिए 100 क्वेश्चन पूछे जाएंगे और वन थर्ड नेगेटिव मार्किंग है, दो घंटे का समय आपको मिलेगा, इस बात को भी ध्यान रखना है। और यहाँ पर दोस्तों जो यहाँ पर station controller cum train operator की जो पोस्ट है, इसमें आपका जो बच्चे जो यहाँ पर एग्ज़ाम क्वालिफाई करेंगे उनका दोस्तों यहाँ पर जो है उनको कॉल किया जाएगा psycho aptitude test, document verification वगैरह, उसके बाद मेडिकल एग्जामिनेशन के लिए। तो ये सारी चीज़ें यहाँ पर इन्होंने बता रखा है। एग्जामिनेशन सेंटर मैंने शुरुआत में ही बताया था कहाँ कहाँ होगा, तो यहाँ पर देख सकते हैं आगरा, अलीगढ़, बरेली, गाजियाबाद, गोरखपुर, झांसी, कानपुर, लखनऊ, मथुरा, मेरठ, मेरठ, मुरादाबाद, मुजफ्फरनगर, नोएडा, प्रयागराज, बनारसी, अयोध्या, बस्ती और सीतापुर जैसे यहाँ पर जो है आपके यूपी के जो अलग अलग डिस्ट्रिक्ट है इसी में आपके एग्जाम वगैरह जो है कंडक्ट कराए जाएंगे, ठीक है। अगला जो यहाँ पर जो है आपका बॉन्ड यहाँ पर देखने को मिल जाएगा, बॉन्ड आपसे साइन करवाए जाएंगे। मान लीजिए कोई जॉब वगैरह छोड़ जाता है तो इतनी आपको पेनल्टी जो है ये भरनी रहती है, तो ये यहाँ पर पोस्ट कोड के हिसाब से दे रखा है। और यहाँ पर दोस्तों आपको फीस कितनी देनी है, अगर आप जर्नल, ईडब्ल्यूएस और ओबीसी के कैंडिडेट है तो ग्यारह सौ अस्सी रुपये प्लस यहाँ पर जीएसटी अठारह अठारह परसेंट यहाँ पर देना होगा और एस सी एस टी को अठारह सौ छब्बीस रुपये प्लस इंक्लूड अठारह परसेंट जी एस टी यहाँ पर आपको देखने को मिल जाता है, ठीक है। तो ये यहाँ पर इतनी फीस वगैरह लगेगी और जो भी इंटरेस्टेड कैंडिडेट हैं इसका फॉर्म वगैरह ज़रूर फिलअप कीजिएगा। और ये आप सभी के लिए ITI diploma और जो यहाँ पर ग्रेजुएशन वाले हैं, सिंपल जिन्होंने ग्रेजुएशन वगैरह किया है, ये उनके लिए बेस्ट पोस्ट हो सकती है, ठीक है। तो आपको अप्लाई कैसे करना है, कैसे चेक करना है, जैसे कि मैंने आपको बताया फॉर्म भरना जो है यहाँ पर जो है बीस मार्च से चालू होगा। तो कैसे देखना है, अगर आप यहाँ पर जो है जैसे ही आप उत्तर प्रदेश मेट्रो रेल कॉरपोरेशन की लिमिटेड की ऑफिशियल वेबसाइट पर आते हैं, साइड कॉर्नर में कैरियर का ऑप्शन दिखाई देगा और इसी के नीचे रिक्वायरमेंट 2024 लिखा हुआ है, इस पर आपको क्लिक करना है तो ये वाला इंटरफेस आ जाएगा। और यहाँ पर देख सकते हैं अभी इसका जो है रजिस्ट्रेशन प्रोसेस चालू नहीं हुआ है, यहाँ पर 20 मार्च दो आपको देखने को मिल जाता है और इसी वेबसाइट से ऑनलाइन आवेदन किया जाएगा। जैसे यहाँ पर ऑनलाइन आवेदन होता है, इस चैनल के माध्यम से आपको जानकारी दी जाएगी कि कैसे आपको स्टेप बाय स्टेप आपको फॉर्म भरना है बिना किसी गलती के, ठीक है। और नीचे एडवर्टाइजमेंट वगैरह भी इस पर क्लिक करके डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। तो ये दोस्तों इस इस भर्ती के बारे में मैंने लगभग सारी जानकारी आपको बता दिया है। फिर भी कोई डाउट, कोई कन्फ्यूजन हो तो कमेंट में लिख के अपना सवाल जरूर पूछ लीजिएगा। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thanks for watching.